हेलो गाइज, जितने भी बीएड के स्टूडेंट्स हैं, जितने भी बीएड से एडमिशन लेना चाह रहे हैं, उनके लिए बहुत ही बड़ी अपडेट यहाँ से आ रही है। तो वीडियो आप लोग पूरा देखिएगा, ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट वीडियो है, फिर से मैं बोल दे रहा हूँ, आप लोग जल्दबाजी ना करें काउंसलिंग के लिए। मैं अपने चैनल पर जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट रहता है वो लेके आता हूँ और सबसे बेस्ट लेके आता हूँ। अभी आपको इसलिए नहीं हड़बड़ाना है, सारी बात बताऊँगा, लेकिन अभी जो अपडेट आ रहा है उस पर हम लोग बात कर लेते हैं। ये देखिए क्या बोल रहा है कि झारखंड के बीएड कॉलेज, ये देखिए रांची यूनिवर्सिटी के थ्रू ये आया हुआ है, देख लीजिए। झारखंड के बीएड कॉलेजों में नामांकन के लिए काउंसलिंग संबंधित आपकी आवश्यक सूचना यहाँ पे दिया जा रहा है। चलिए देख लेते हैं क्या दिया हुआ है। बोल रहा है कि जितने भी मान्यता प्राप्त बीएड कॉलेज हैं झारखंड राज्य के, वो सभी में 2022-24 सत्र, यही सत्र में हम आप लोग को एडमिशन लेना है, है ना। तो इसके लिए काउंसलिंग का कार्य आपका रांची विश्वविद्यालय रांची द्वारा दिनांक कितने तारीख से, ग्यारह बारह, मतलब कि इलेवेंथ दिसंबर से आपका, मतलब आज से शुरू किया जा रहा है। यह प्रक्रिया ऑनलाइन होगी, जिसका लिंक आप लोग देख लीजिए। ये लिंक आप लोग आप लोग अपना ब्राउज़र जो भी मोबाइल का या लैपटॉप का उसमें टाइप करना होगा और उसमें आपको काउंसलिंग करना होगा। तो ये वाला जो आपको साइट दिख रहा है ये आप लोग रख लीजिए। इसी लिंक के माध्यम से आवेदन करना होगा आप लोग को, है ना। और छः सौ रुपया लगने वाला है काउंसलिंग फ़ी। इसके बाद देखिए क्या लिख रहा है, इसी लिंक के माध्यम से जमा होगा। और चलिए देख लेते हैं क्या अपडेट है। और देखिए आगे अपडेट दिया हुआ है कि इसी लिंक के माध्यम से जमा होगा। प्रथम राउंड में आवेदक 10 बीएड कॉलेज का चयन कर सकते हैं। तो आप लोग 10 बीएड कॉलेज चयन कर सकते हैं, जिसमें से जो सबसे फर्स्ट होगा वो सबसे फर्स्ट प्रेफरेंस लिस्ट में माना जाएगा, सेकंड वाला उसके बाद इस तरह से करके 10 कॉलेज आप लोग डाल सकते हैं। अभी अभी लेकिन आप लोग को हड़बड़ाना नहीं है, मैं फिर से बोल दे रहा हूँ, अभी जो अपडेट है ये आप ध्यान में रखिएगा। और अभी मैं बता दूंगा कारण कि क्यों नहीं हड़बड़ाना है, वो सारी आप सुनिएगा। प्रथम राउंड में आवेदन करने की तिथि आपको सत्रह बारह तक है, तो आप लोग याद रखिए कि सेवनटीन्थ दिसंबर से पहले करना है। तो आप लोग अभी एक दो दिन वेट कीजिए, तेरह चौदह से आप लोग फिर अपना काउंसलिंग में अपना डाल पाइएगा, ठीक है। आगे देख लीजिए, प्रथम राउंड में आवेदन करने की तिथि मैंने आपको बता दिया है कि सत्रह दिसंबर, ये याद रखिएगा, तब तक कर लेना है। अब किन किन लोगों को करना है मैं बता दे रहा हूँ कि CML Rank भी यहाँ पे दिया गया है, आप लोग देख लीजिएगा आगे। प्रथम राउंड में केवल वही अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, जिसका देख लीजिए यहाँ पे आगे क्या दिया हुआ है, वही अभ्यर्थी कर सकते हैं, ठीक है, जिन्हें जेसीसीबी द्वारा वर्ष 2022 में इस काउंसलिंग में सम्मिलित होने के लिए एक से आपका तेरह हज़ार पाँच सौ, मतलब तेरह हज़ार पाँच सौ CML Rank तक वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग का रिस्ट्रिक्शन डाला हुआ है, ठीक है। तो इतना जितने भी रैंक, जितना भी तेरह हज़ार पाँच सौ से कम रैंक वाले बच्चे हैं, ये आप लोग ज़रूर फर्स्ट काउंसलिंग में भाग लीजिएगा। आप लोग अच्छा रैंक लाएँ तो इसका बेनिफिट आपको मिल रहा है कि फर्स्ट में आप ही लोग को चॉइस फिलिंग के लिए बुलाया जा रहा है। तो आप लोग चॉइस फिलिंग में पहले डालिएगा, दस कॉलेज आप लोग डाल सकते हैं। और भी क्या क्या अपडेट है चलिए इस पर मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। पूरी अपडेट मैं देता हूँ एक ही वीडियो में। ये देखिए, ये आप लोग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप लोग देख लीजिए, ऑनलाइन काउंसलिंग टाइम टेबल आपका दिया हुआ है। आप लोग को यहाँ से याद रखिएगा कि ग्यारह से सत्रह तक आप लोग को टाइम दिया गया है online counselling and choice filling, और यहाँ पे एंड डेट दिया हुआ है। आगे चलिए, जो मैं बताना चाह रहा था इंपॉर्टेंट चीज़ वो देख लीजिए आप लोग, ठीक है। जो मैं कहना चाह रहा हूँ वो देख लीजिए। छः सौ रुपये लगने वाले हैं, देख लीजिए। अगर ये कैटेगरी वालों को कोई छूट दिया या नहीं दिया है वो ऑफिशियल साइट पर ही पता चलेगा, लेकिन अभी तक की जानकारी से छः सौ रुपये सभी को लगने वाला है, ठीक है।
आप लोग देखिए किसी भी तरीके से पेमेंट कर सकते हैं, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या इंटरनेट बैंकिंग से। और ये देख लीजिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, यही मैं आपको बताना चाह रहा था कि एडमिशन के समय आप लोग निम्नलिखित दस्तावेजों की ज़रूरत होगी। तो ये सभी डॉक्यूमेंट्स आप लोग ज़रूर आप लोग निकाल के रख लें, मैं बोल रहा हूँ, नहीं तो बहुत परेशानी होगा। हो सकता है कि आप अपना जो कोटा के अंदर एडमिशन लेने वाले हैं, फिर अंदर you are में आपको एडमिशन लेना पड़ेगा अनरिजर्व से, फिर आप बहुत परेशान होंगे, आपको कैटेगरी का फ़ायदा भी नहीं मिल पाएगा। तो देख लीजिए पासपोर्ट का साइज़ का रंगीन फोटोग्राफ चाहिए, बैचलर्स और आपका जो मास्टर डिग्री अगर किए हो तो, तो दोनों का आप लोग जरूर रख लीजिएगा। और सिर्फ जो बैचलर किए हैं तो बैचलर का मतलब कि अपना ग्रेजुएशन का आप लोग सर्टिफिकेट सारे निकाल के रख लीजिएगा, ठीक है। फिर जाति प्रमाण पत्र आप लोग जरूर रख लीजिएगा। और यदि आप आरक्षित से हैं, ई डब्ल्यू एस से हैं, ओ बी सी से हैं, एस सी एस टी से हैं, तो ये अपने कागज़ अपने अपने हिसाब से निकाल के रख लीजिएगा। आवासीय प्रमाण पत्र होना चाहिए, आपका रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट होना चाहिए, माइग्रेशन सर्टिफिकेट अगर दूसरे यूनिवर्सिटी से आप लोग किए हैं तो आप अपने माइग्रेशन के लिए आप लोग अप्लाई कर दीजिए, मैं फिर से बोल रहा हूँ, ठीक है। लेकिन ये वाला थोड़ा सा टाइम दे देता है कॉलेज, तो ये ज़्यादा इंपॉर्ट मतलब कि ज़्यादा ज़रूरी नहीं, लेकिन ये ऊपर वाले ज़रूर से ज़रूर आप लोग अपना तैयार करके रखिएगा। फिर ट्रांसफर सर्टिफिकेट और सीट अलॉटमेंट लेटर जो आप लोग काउंसलिंग करेंगे, वो सीट अलॉटमेंट जो लेटर मिलेगा वो भी अपने आपके पास रखना है। अब देखिए how to counselling करना है, वो देखिए यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑनलाइन होने वाला है। चलिए मैं आपको साइट ही डायरेक्ट खोल के दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को कोई परेशानी ना हो, ठीक है। तो ये देखिए मैं ऑफिशियल साइट पे आ गया हूँ। तो ये देखिए आप लोगों को क्या क्या गाइडलाइंस फॉर ऑनलाइन काउंसलिंग दे रहा है अभी फ़िलहाल, तो ये देख लीजिए, ठीक है। और अभी आप हड़बड़ी नहीं कीजिए, फिर से मैं बोल रहा हूँ, देख लीजिए। Only those candidates can participate in the first round counselling जो कि एक से तेरह हज़ार पाँच सौ तक CML Rank लाएँ, ठीक है। आगे देखिए क्या दे रहा है कि यहाँ पे वही हिंदी में लिखा हुआ है कि जो भी एक से लेकर तेरह हज़ार पाँच सौ तक है वही कर सकते हैं। इन डेट देखिए यहाँ पे बार बार देख मैं बता दे रहा हूँ, सत्रह दिसंबर ये डेट याद रखिएगा, इससे पहले किसी भी हाल में आपको कर देना है, आप पंद्रह सोलह तक ही कर देना, उससे ज़्यादा टाइम नहीं लेना। अब ये देखिए बहुत सारे बच्चों को डाउट था कि आप कितने कॉलेज चॉइस में ले सकते हो, तो देखिए मैक्सिमम टेन चॉइस यहाँ पे दिया हुआ, मतलब दस कॉलेज आप चुन सकते हो। पेमेंट इन सभी माध्यम से किसी भी एक माध्यम से कर सकते हो, लॉगिन और वेरीफाई करना है, ठीक है। अब ये देखिए गाइडलाइंस कुछ यहाँ पे बोल रहा है, यहाँ पे सुन लीजिए, ठीक है, कि क्या क्या गाइडलाइंस आपको ध्यान में रखना है। Add new choice button is for additional for new college, नए कॉलेज जब भी एडिस कर, मतलब ऐड करना है तो यहाँ पे ऐड न्यू चॉइस बटन आपको यूज़ करना है, ठीक है, is for addition of new college, तब आप नए कॉलेज ऐड कर पाओगे जो भी कॉलेज सेकंड प्रेफरेंस या थर्ड प्रेफरेंस में डालना है। Edit button is for changing the college as selected earlier, जैसे कि आप फर्स्ट सेकंड थर्ड, अगर जो आप थर्ड में कॉलेज को डाल दिए, इसको सेकंड में करना है तो आपको एडिट बटन में यूज करना है और इसको सेकंड में ला के रख देना है, वो एडिट बटन का यूज़ है। और ऐड न्यू चॉइस का मैंने बता दिया, जैसे फर्स्ट में आपने कोई कॉलेज डाला सेकंड में डालना है तो ऐड न्यू चॉइस में जाइएगा तो डाल पाइएगा, ठीक है। After using edit option there are cancel and update button, तो ये सारे बटन आपको दिए जाएंगे, तो आप करिएगा तो आप वहीं पे समझ में आ जाएगा। Delete button is for removing colleges selected earlier, जो कॉलेज आपको सेलेक्ट करके रखे थे सेकंड लिस्ट में, अगर उसको वहाँ से हटा देना है तो यहाँ पे डिलीट करिएगा तो ये सेकंड वाला हट जाएगा।
ठीक है। आगे देखिए you are advise to select appropriate choices, मतलब बोल रहा है कि आप लोग, अब मैं यही बोलूँगा कि दस के दस से कॉलेज आप लोग जरूर डालिए चॉइस में, ठीक है, ऑप्शन खाली मत छोड़ा कीजिए। आगे देखिए लॉक चॉइस बटन, अगर आप लॉक भी कर सकते हैं, will be activated after addition of choices. जब आप चॉइस सेलेक्ट कर लीजिएगा तो उसके बाद लॉक कर देना है, ठीक है। After lock choice print option will be activated, उसके बाद आप प्रिंट करके निकाल सकते हैं। तो लॉक हो जाने के बाद आप फिर एडिट नहीं कर पाओगे, ध्यान देना। और फी पेमेंट देख लीजिए कैसे कैसे करना है, वो यहाँ पे लिखा हुआ है, और अप्लाई ऑनलाइन फिर आप कर सकते हो। तो ये आप आपको रांची यूनिवर्सिटी में देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब ये देख लेता हूँ मैं काउंसलिंग फॉर्म फी के बारे में क्या लिखा हुआ है, कितने फ़ी लगने वाले हैं। तो देख लीजिए सभी का छः सौ यहाँ पे दिख रहा है, तो अभी तक कोई कैटेगरी में छूट नहीं मिला हुआ है। और जिन भी बच्चों को कुछ डाउट रहने वाला तो यहाँ पे देख लीजिए जो नंबर दिख रहे हैं आपको, ये सभी नंबर में आपको कॉल कर लेना है, ठीक है। टेक्निकल सपोर्ट, तो ये नंबर आप लोग लिख के ही रख लो, अगर आपको काउंसलिंग में दिक्कत होगा तो ये सभी नंबर में से कॉल करके आप लोग पूछ सकते हो। और व्हाट्सअप नंबर भी दिया हुआ है, और दस से छः बजे तक यहाँ पे इनको कॉल कर सकते हो। ये व्हाट्सअप नंबर भी इन्होंने जारी कर दिया है। तो यहाँ पे बहुत ही अच्छे से डिटेल सारे मैंने आपको दे दिया है। मैं फिर से बोल रहा हूँ कि काउंसलिंग के लिए आपको हड़बड़ाना नहीं है। यहाँ से देख लीजिए क्या क्या आपको मोटा मोटी क्या क्या स्टेप्स लेने हैं। फर्स्ट स्टेप में आपको लॉगिन एंड वेरीफाई करना है, ठीक है, रजिस्ट्रेशन नंबर और फिर डेट ऑफ बर्थ, ये सभी चीज़ आपको मांगा जाएगा, एप्लीकेशन नंबर और फिर वेरीफाई कर लेना है। तो आपको वहाँ पे आपका जो भी आपका पेज है वो खुल जाएगा और आप वेरीफाई हो जाएंगे कि आपने जे सी सी बी का एग्जाम दिया था, वो आपको शायद हो सकता है कि स्कोर कार्ड भी वहाँ पे दिखने लगे या फिर आपको प्रोफाइल वहाँ पे दिखने लगे। फिर आपको पे कर देना है काउंसिल, Counselling फ़ी। पहले आप Counselling फ़ी आपको भरना है, उसके बाद ही आप चॉइस कर पाओगे, ठीक है। तो पहले आपको फ़ी भरना है, तो फ़ी पेमेंट कर दोगे। उसके बाद देखिए थर्ड चॉइस में आपको फिल करना है कि कौन से फिल चॉइस एप्लीकेशन फॉर्म, मतलब कि आप कौन से कॉलेज को कितना नंबर में डालना चाह रहे हैं वो यहाँ पे आप कर पाओगे। और अभी देखिए मैक्सिमम टेन कॉलेज आप लॉक कर सकते हो, ठीक है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। दस कॉलेज के दस कॉलेज आप लोग चॉइस कर लेना, लेकिन याद रखिएगा जो फर्स्ट में आप डालोगे वही सबसे फर्स्ट प्रेफरेंस माना जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आप ध्यान में रखिएगा, अभी आप हड़बड़ी में ना करें। फिर, फिर से बोल रहा हूँ, आप अपने सीनियर्स अभी क्या करना है मैं आपको बता दे रहा हूँ, अपने जितने भी कॉलेज को टारगेट किया है, टारगेट कॉलेज आप लोग को अभी तक पता नहीं है, तो मेरा फ़ी वाला कॉलेज मैंने आपको डाल दिया है कि कौन से बीएड कॉलेज का कितना फ़ी है, तो आप वो साल वो वाला वीडियो जरूर देख लीजिए। और उसके बाद जो जो कॉलेज आप टारगेट कर रहे हैं वहाँ के भैया से पूछ लीजिए कि कौन वहाँ का मतलब माहौल कैसा है, वहाँ का फ़ी कितना है, क्या वहाँ के टीचर मतलब कि सपोर्टिव है या नहीं है या परेशान करते हैं। तो वो सारी चीज़ आप लोग अपने गांठ बांध के रख लीजिए, दिमाग में रख लीजिए, ठीक है। उसको हो सके तो लिख लिख कर लिख के रख लीजिए कि ये सारे कॉलेज हमको टारगेट करना है, तो वही दस कॉलेज में आपको प्रेफरेंस देना रहेगा, ठीक है। तो वो सारे काम अभी आप कर लीजिए, ये आपको दो से तीन दिन के अंदर कर लेना, उसके बाद आप लोग Counselling कर लीजिएगा, ठीक है। और Counselling का सारा प्रोसेस मैं बता दूंगा और फिर एक और वीडियो में बनाने जाऊंगा कि कौन सा Counselling में कौन से कॉलेज से दूर रहें, वो भी मैं वीडियो लाने वाला हूँ, तो अभी आप हड़बड़ाना है, ठीक है। ऑल स्टेप्स आर मैंडेटरी, देख लीजिए सभी स्टेप्स आपके मैंडेटरी हैं। If your e challan transaction I D not updated, you are not able to complete further steps. फिर से बोल दिया जा रहा है कि अगर आपका ई चलान ट्रांजैक्शन आईडी not updated नहीं अपडेट होता है तो आप लोग ऑनलाइन पेमेंट कर देना, चलान से भी कर सकते हो। देख लीजिए यहाँ पे जो बोला वो आप ध्यान में रखिएगा। Do not apply until your result has been published. आपका अगर रिजल्ट नहीं आया तो आप यहाँ पे आ, मतलब कि नहीं कर सकते हो, ठीक है।
Apply. आगे देखिए, do not attempt filling up the form before the publication of your represent respective board council results, otherwise your application form will be cancelled. बोल रहा है do not attempt filling up the form before the publication of your respective board, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना है। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना रहेगा, I have read all the instructions. उसके बाद यहाँ पे proceed to online apply online counselling, तो यहाँ से आपको चल जाना है। तो आप लोग कभी हड़बड़ी ना करें, सारे चीज़ों को ध्यान में रखें। और अपने आसपास का मैं फिर से बोल रहा हूँ कि कॉलेज में जो भी लोकल कॉलेज में आपने टारगेट किया है या फिर गवर्नमेंट कॉलेज हो या फिर जो भी कॉलेज हो, कि इसको फर्स्ट प्रेफरेंस सेकंड प्रेफरेंस में रखना है, वो आप वहाँ के सीनियर भैया लोग से आप लोग संपर्क कीजिएगा, सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर से अपडेट के साथ। फिर मैं कॉलेज बताने वाला हूँ कि कौन से कॉलेज आपके लिए बेस्ट रह सकता है, वो वाला वीडियो देख लीजिएगा। अभी फ़ी वाला मैंने डाल दिया, वो फ़ी वाला आप लोग देख लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और नए अपडेट के साथ। धन्यवाद। अगर आप लोग कुछ कन्फ्यूजन है, कुछ अपडेट अगर हमसे जानना चाहते हैं तो नीचे जो इंस्टाग्राम आईडी दिख रहा है, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि वहाँ जाके मुझे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे आपको अपडेट मिलते रहेगा। बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।